नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel objective Center पर। इस video में हम लोग देखेंगे बहुत सारे क्वेश्चन जो कि आपके फिजिक्स से रिलेटेड रहेंगे और BARC के एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है? तो देखिए, जो उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनता है वह काल्पनिक और सीधा होता है। तो यहाँ पर हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक तथा सीधा होता है। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की कितनी होती है। तो देखिए, जो इसके लिए आप लोगों ने फार्मूला पढ़ा होगा F equal to R by two. यही क्या होता है कि गोलीय दर्पण की जो फोकस दूरी होती है यह वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अब तीसरे नंबर के क्वेश्चन पे चलते हैं। तीसरे नंबर का क्वेश्चन है, हजामत बनाने के लिए किस दर्पण का व्यवहार किया जाता है? तो हजामत बनाने के लिए हम लोग जो दर्पण यूज करते हैं वह रहता है अवतल दर्पण। हजामत मतलब होता है जो वही दाढ़ी बनाने के लिए हम लोग जो दर्पण यूज करते हैं वह हमारा अवतल दर्पण होता है। तो यहाँ पर हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, अवतल दर्पण। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि द्रव का आपेक्षिक घनत्व किससे मापा जाता है? हाइग्रोमीटर से, हाइड्रोमीटर से, रेन गेज से, ओडोमीटर द्वारा। तो देखिए, जो द्रव का आपेक्षिक घनत्व होता है उससे हम लोग नापते हैं हाइड्रोमीटर से। तो हाइड्रोमीटर द्वारा द्रव का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। और जो हाइग्रोमीटर रहता है, हाइग्रोमीटर द्वारा हम लोग आपेक्षिक आर्द्रता मापते हैं। और जो रेन गेज है इससे हम लोग वर्षा का मापन को मापते हैं। तो वर्षा का मापक यंत्र है ये, समझ लीजिए रेन गेज से। और इसके बाद ओडोमीटर द्वारा क्या होता है कि गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी को हम लोग अभिलेखित करने में ओडोमीटर का प्रयोग करते हैं। तो ये हो गया हमारा कि द्रव का आपेक्षिक घनत्व मापने के लिए हम लोग हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं, हाइग्रोमीटर आर्द्रता मापने के लिए, वर्षा मापक हम लोग रेन गेज से करते हैं और गाड़ी द्वारा तय की गई दूरी अभिलेखित करने में हम लोग ओडोमीटर का प्रयोग करते हैं। पांचवा क्वेश्चन हो गया कि दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापा जाता है? तो देखिए, दूध की शुद्धता हम लोग लैक्टोमीटर से मापते हैं और फैदोमीटर द्वारा हम लोग क्या करते हैं, समुद्र की गहराई मापते हैं। और हाइग्रोमीटर जो रहता है इससे हम लोग आर्द्रता मापते हैं और टैकोमीटर द्वारा हम लोग वायुयान तथा मोटर बोटों की गति को मापते हैं। तो यहाँ पर हमारा पांचवा क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अब छठा क्वेश्चन कह रहा है कि मोटर गाड़ी के चालक के सामने कौन सा दर्पण लगा होता है? तो देखिए, जो मोटर गाड़ी का जो चालक के सामने दर्पण लगाया जाता है वह दर्पण रहता है उत्तल दर्पण। तो यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, उत्तल दर्पण। फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक कैसा होता है? तो देखिए, जो फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक लेंस होता है वह उत्तल लेंस होता है। तो उत्तल लेंस यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा कि फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक जो होता है वह उत्तल लेंस होता है।
आठवां क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि पानी में हवा का बुलबुला किस तरह कार्य करता है? उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल लेंस, अवतल लेंस। देखिए जो पानी में हवा का बुलबुला रहता है वह अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि पानी में हवा का बुलबुला अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। नौवां क्वेश्चन कह रहा है कि वायुमंडल की आर्द्रता किससे मापा जाता है? हाइग्रोमीटर से, हाइड्रोमीटर से, बैरोमीटर से, अल्टीमीटर द्वारा। तो देखिए जो वायुमंडल की आर्द्रता मापते हैं वह हम लोग मापते हैं हाइग्रोमीटर के द्वारा। हाइड्रोमीटर द्वारा हम लोग आपेक्षिक घनत्व को मापते हैं और बैरोमीटर द्वारा पता है आपको कि वायुमंडल वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है और अल्टीमीटर द्वारा ऊंचाई को मापा जाता है। तो ये हो गया हमारा नौवां क्वेश्चन कंप्लीट। अब दसवां क्वेश्चन है कि भूकंप मापी यंत्र है। तो देखिए जो सिस्मोग्राफ है ये हमारा भूकंप मापी यंत्र होता है। कार्डियोग्राफ जो होता है यह हृदय गति की जांच करने के लिए हम लोग कार्डियोग्राफ का यूज करते हैं। स्ट्रोबोस्कोप द्वारा हम लोग आवर्ती गति कर रही वस्तु का वेग मापने के लिए करते हैं। और जो डिक्टाफोन रहता है यह बातचीत रिकॉर्ड करने और उसे सुनने के लिए हम लोग डिक्टाफोन का यूज करते हैं। अब है ग्यारह नंबर का क्वेश्चन कि ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है। तो देखिए जो ध्वनि की तीव्रता होती है उससे हम लोग डेसिबल में मापते हैं। तो यहाँ पर हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो ग्यारह का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, डेसिबल में हम लोग ध्वनि की तीव्रता मापते हैं। बारह नंबर का क्वेश्चन है कि मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है वास्तविक एवं सीधा, वास्तविक एवं उल्टा, काल्पनिक एवं सीधा, काल्पनिक एवं उल्टा। तो मानव रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वह रहता है वास्तविक एवं उल्टा। अब है तेरह नंबर का क्वेश्चन, जब कोई वस्तु को दो समानांतर समतल दर्पण के बीच रखी जाती है तो बनने वाले प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी? तो देखिए जब दो समानांतर समतल दर्पण है तो उसके अंतर्गत जो प्रतिबिंब बनेगा आमने सामने रखने पर वह अनंत बनेगा। तो यहाँ पर हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौदह नंबर का क्वेश्चन है कि हृदय की गति सुनने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो हृदय की गति मापने, गति सुनने के लिए हम लोग स्टेथोस्कोप यंत्र का यूज करते हैं। और घूमती हुई वस्तु की गति मापने में हम लोग जायरोस्कोप या गायरोस्कोप का यूज करते हैं। फिर सेक्सटेंट जो होता है यह आकाशीय पिंडों की कोणीय दूरी को ज्ञात करने में करते हैं। और स्ट्रोबोस्कोप द्वारा आवर्ती गति कर रही वस्तुओं का वेग मापने में हम लोग करते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दाब की माप की जाती है। तो वायुमंडलीय दाब को हम लोग जो मापते हैं वह बैरोमीटर द्वारा मापते हैं, मैनोमीटर द्वारा गैसों के दाब को मापते हैं, लैक्टोमीटर द्वारा दूध की शुद्धता को मापते हैं और ओडोमीटर जो रहता है इससे हम लोग पहिए द्वारा तय की गई दूरी को मापते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है कि सरल सूक्ष्मदर्शी में वस्तु को कहाँ पर रखा जाता है? तो सरल सूक्ष्मदर्शी जो रहता है उसमें वस्तु को रखते हैं लेंस और प्रकाश केंद्र के बीच में। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने में किस उत्प्रेरक का यूज करते हैं? तो वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने के लिए हम लोग निकल का प्रयोग करते हैं। देखिए ऐसे बहुत सारे उत्प्रेरक हैं जिनका प्रयोग हम लोग कहीं ना कहीं पर यूज करते हैं। उसका जो video है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या आप हमारे Objective GK Channel पर चले जाएं, वहां पर आपको video मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उत्प्रेरक नाम से video मिल जाएगा। और देखिए यहाँ पर कि लोहे का जो चूर्ण यूज करते हैं अमोनिया गैस बनाने की हैबर विधि में यूज करते हैं। प्लेटिनम चूर्ण हम लोग सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि में करते हैं। और निकिल उत्प्रेरक का प्रयोग हम लोग वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने में प्रयोग करते हैं। और क्यूप्रिक क्लोराइड क्लोरीन गैस बनाने के डीकन विधि में करते हैं। और जो गलम गर्म एलुमिना रहता है वह एल्कोहल से ईथर बनाने की विधि में हम लोग करते हैं। और अमोनिया गैस बनाने की हैबर विधि में अभी हम आप लोगों को बताए हैं, तो इसके लिए हम लोग लोहे का चूर्ण यूज करते हैं। और जो क्यूप्रिक क्लोराइड है तो क्यूप्रिक क्लोराइड हम लोग यूज करते हैं क्लोरीन गैस बनाने के लिए। प्लेटिनम चूर्ण यूज करते हैं हम लोग सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने की संपर्क विधि में। और निकिल का प्रयोग करते हैं वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी बनाने के लिए। video आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं उत्प्रेरक नाम से। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है कि अवतल दर्पण में वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे काल्पनिक सीधा तथा वस्तु से बड़ा बनता है जब वस्तु होती है तो वह कहाँ पे हो? फोकस और ध्रुव के बीच में। रक्त का दाब किस यंत्र से मापते हैं? तो रक्त का दाब हम लोग मापते हैं स्फिग्नोमैनोमीटर द्वारा, पैरोमीटर द्वारा उच्च ताप को मापते हैं, गैल्वेनोमीटर द्वारा विद्युत धारा की प्रबलता को मापते हैं, एनिमोमीटर द्वारा वायु की गति को मापते हैं। ट्रांसफार्मर का कोड किसका बना होता है? तो ट्रांसफार्मर का जो कोड रहता है वह नरम लोहे का बनाया जाता है। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह ट्रांसफार्मर जो रहता है वह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। अब है तेईस नंबर का क्वेश्चन, ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होता है। तो देखिए जो ट्रांसफार्मर का यूज हम लोग करते हैं वह एसी में स्टेप अप और स्टेप डाउन करने के लिए करते हैं। तो जो अल्टरनेटिव करंट रहता है उसको हम लोग जो वोल्टेज रहता है उसको घटाने और बढ़ाने के लिए करते हैं, यानी कि उपचयन एवं अपचयन करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। अब है चौबीस नंबर का क्वेश्चन कि व्हीट स्टोन ब्रिज का व्यवहार किससे मापने में किया जाता है? तो व्हीट स्टोन ब्रिज का द्वारा हम लोग प्रतिरोध को मापते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि पानी के अंदर ध्वनि सुनने का यंत्र क्या कहलाता है? तो पानी के अंदर ध्वनि सुनने के लिए जो यंत्र यूज किया जाता है, तो पानी के अंदर है तो पानी मतलब होता है हाइड्रा, सुनने के लिए हम लोग फोन यूज करेंगे तो हाइड्रोफोन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा पच्चीस का डी।
लाउड स्पीकर में ऊर्जा परिवर्तित होता है, तो देखिए जो लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन होता है यह विद्युत से यांत्रिक और यांत्रिक से फिर ध्वनि ऊर्जा में हम लोग करते हैं परिवर्तित। तो यहाँ पर इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस यंत्र में यांत्रिक ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है? ट्रांसफार्मर, मोटर, विद्युत मापी, डायनामो। तो जिस यंत्र में यांत्रिक ऊर्जा वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है वह डायनामो रहता है। अब अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो देखिए विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में जो बदलने का कार्य करता है वह विद्युत मोटर करता है। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन परिवर्तन करता है? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में जो परिवर्तन करता है वह रहता है बैटरी। बैटरी क्या करता है? रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तीस नंबर क्वेश्चन है कि रेक्टिफायर का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? तो जो रेक्टिफायर रहता है इसको एसी को डीसी में बदलने के लिए हम लोग रेक्टिफायर का यूज करते हैं। ट्रांसफार्मर का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? तो ट्रांसफार्मर का प्रयोग हमेशा एसी में ही किया जाता है, तो सिर्फ और सिर्फ एसी पर में किया जाता है ट्रांसफार्मर का प्रयोग। और यह स्टेप अप और स्टेप डाउन करने के लिए हम लोग ट्रांसफार्मर यूज करते हैं। अब बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि टेलीफोन लाइन में प्रवाहित ऊर्जा है। तो देखिए जो टेलीफोन लाइन में ऊर्जा प्रवाहित होती है वह विद्युत ऊर्जा रहता है। तो बत्तीस का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, विद्युत ऊर्जा। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, शुष्क सेल में किस तरह की ऊर्जा निहित होती है? तो शुष्क जो सेल रहता है उसमें रासायनिक ऊर्जा रहती है। अब है चौंतीस नंबर का क्वेश्चन, कौन सा यंत्र एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में या निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदलता है? तो हम आपको बताए थे कि जो ट्रांसफार्मर रहता है इसका प्रयोग हम लोग अपचयन या उपचयन के लिए प्रयोग करते हैं और यह स्टेप अप और स्टेप डाउन करने के लिए हम लोग ट्रांसफार्मर यूज करते हैं। तो यहाँ पर इसका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अगर ये video आपको अच्छा लगा हो तो video को लाइक कर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और जिन लोगों ने Objective GK Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ, वहाँ पर लिंक दिया गया है, वहाँ से आप लोग ज्वाइन हो सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और उत्प्रेरक वाला video जरूर आप लोग देख लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक दिया गया है। मिलेंगे नेक्स्ट video में। Thank you.